आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। अमेरिका जो है वो Gautam Adani और एज्योर कंपनी, ये दो, इनको इन्वेस्टिगेट कर रहा है। क्यों इन्वेस्टिगेट कर रहा है? इनके ऊपर रिश्वत देने का आरोप लगा है, potential bribery का इनके ऊपर अमेरिका ने आरोप लगाया है। अब अमेरिका ने सिर्फ आरोप लगाया है, हम बात करेंगे इसकी। देखिए, अमेरिका ने कहा है कि जो हमारा जस्टिस डिपार्टमेंट है उसने यह पाया है कि कहीं ना कहीं Adani Group में कुछ गड़बड़ है। तो जो Gautam Adani है और उनकी कंपनी है वो रिश्वत देने में इन्वॉल्व हैं। अब रिश्वत क्यों देना है भैया? ताकि इनको प्रोजेक्ट्स मिल सके। जो प्रोसिक्यूटर है, अमेरिका ऑलरेडी Gautam Adani और Adani Group इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। अब अमेरिका ने अपनी इन्वेस्टिगेशन को और ज्यादा वाइड कर दिया, फैला दिया है, और ये रिश्वत का मामला भी इसमें आ गया है। फेवरेबल ट्रीटमेंट की बात की गई है कि पैसा लो टेंडर दो। अब ये अमेरिका कह रहा है, अमेरिका का जस्टिस डिपार्टमेंट जो है वो कह रहा है, दो कंपनी है बेसिकली, एक Gautam Adani की जो एनर्जी कंपनी है, दूसरा एज्योर पावर ग्लोबल लिमिटेड, ये कंपनी, इन दोनों पे अमेरिका ने शिकंजा कसा है। अब Adani Group ने यह बोला है कि देखिए, वी आर नॉट अवेयर कि कोई इन्वेस्टिगेशन हमारे चेयरमैन के ऊपर चल रही है, अभी तो फिलहाल हमारे पास कोई ऐसा केस नहीं आया है। अमेरिका क्या इन्वेस्टिगेशन कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है। कैसे? देखिए, जब भी कोई कंपनी ऑपरेट करती है तो उसके इन्वेस्टर जो है बाहर के भी होते हैं। अब अगर जैसे अमेरिका के भी इन्वेस्टर्स Adani Group में इन्वेस्ट किया होगा उन्होंने, अमेरिका का लॉ यह कहता है कि हमारी देश से इन्वेस्टमेंट गया और अगर उस कंपनी में कुछ प्रॉब्लम आई तो हम आपके ऊपर केस चला सकते हैं। तो अमेरिका के फेडरल लॉ में यह है कि अगर कुछ भी गड़बड़ है, आप जहां से, आप कहीं से भी बिजनेस कर रहे हो, लेकिन अगर अमेरिका का पैसा उसमें लगा है, उनके इन्वेस्टर्स का उसमें लगा है, तो हम आपके खिलाफ इन्वेस्टिगेशन शुरू कर सकते हैं। समझ रहे हो? तो ये होता है। तो यही बोला है। हालांकि आपको बता दूं कि अभी सिर्फ और सिर्फ आरोप लगा है, अभी प्रोसिक्यूशंस नहीं हुए, यह भी मैं आपको बता दूं। अभी कोई मुकदमा नहीं चला है, किसी को कटघरे में नहीं डाला, अभी कोई प्रोसिक्यूशन नहीं हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ आरोप लगाए गए हैं कि हां इन्होंने रिश्वत लिया। तो अब ऐसे तो अमेरिका किसी के भी ऊपर आरोप लगा सकता है, उसकी कंपनी को नुकसान पहुंच सकता है, राइट। साथ ही साथ यह भी बोला है कि देखिए, भारत में मोनोपोली है। आप अभी 2014 के बाद से चाहे पोर्ट्स हो, चाहे एयरपोर्ट हो, चाहे पावर लाइंस हो, चाहे हाईवे डेवलपमेंट हो, सारे के सारे जो प्रोजेक्ट्स है वो Gautam Adani को मिल रहे हैं। साथ ही साथ अच्छा खासा कैपिटल जो है वो हमारे यहां से आ रहा है, जो इन्वेस्टर्स यहां से अच्छा खासा पैसा डाल रहे हैं Adani Group में। तो सबसे पहली बात तो यह है कि जो Gautam Adani है अगर वो यहाँ से पैसा ले रहे हैं तो यहाँ के लॉ से भी वो बाइंड है, तो हम इन्वेस्टिगेशन बिल्कुल करेंगे। और एक बार चार्जेस अगर, अगर मान लीजिए प्रूव हो गए तो मुकदमा भी चलेगा। और गौ-, Adani Group का कहना है कि भैया हमको तो कुछ नहीं पता कि इन्वेस्टिगेशन हो रही है नहीं हो रही है, we don't know. पिछले साल आपको याद होगा कि हिंडनबर्ग ने बहुत ही गंभीर आरोप लगाए थे Gautam Adani के ऊपर, शॉर्ट सेलिंग के आरोप लगाए थे। शॉर्ट सेलिंग याद होगा पिछली बार मैंने बहुत सारे लेक्चर लिए थे कैसे स्टॉक प्राइस मैनिपुलेशन होता है, प्राइस नीचे डाल के बेच के दोबारा खरीदा जाता है, वो मैंने लेक्चर लिया। आज टॉपिक अलग है तो उसको हम डिस्कस नहीं करेंगे। लोन्स के ऊपर की लोन्स, फर्जी लोन्स, फर्जी बहुत कुछ बैलेंस शीट में दिक्कतें, तो ये हिंडनबर्ग ने आरोप लगाए थे जिसका अडानी ने इसका खंडन किया था कि ये सिर्फ और सिर्फ भारतीय कंपनी को टारगेट करने की कोशिश है। हिंडनबर्ग पहले भी ऐसा करता रहा है बहुत सारी कंपनीज के साथ, ठीक है ना। और उस बाद शेयर बहुत धड़ाम से शेयर प्राइसेस जो है, स्टॉक प्राइसेस जो है वो Gautam Adani के गिरे थे, है ना। तो ये हमको याद होगा। और इसका मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में, डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में याद आया, हमारा Telegram Group है, आपको ये पीपीटीज आपको Telegram Group पे मिल जाएँगे, प्लस current affairs वहाँ पे आपको मिलेंगे। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है। कल दोस्तों आपके लिए सरप्राइज है, रात 8 बजे आ, मैं कुछ बहुत बड़ा करने वाला हूँ, ठीक है। तो रात 8 बजे आप लाइव जुड़िएगा। कल हम एआई पे बात करेंगे, एक हमारे साथ बहुत ही स्पेशल गेस्ट होंगे, तो हम कल आपको कुछ अपने प्लान्स बताएँगे, तो जुड़िएगा जरूर। मैं डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में उसका लिंक लगा दूँगा, कल 8 बजे लाइव होगा, ओके। तो Adani Group और एज्योर जो कंपनी है वो एक दूसरे से कंपीट करते हैं भारत के ग्रीन एनर्जी सेक्टर के लिए। बात यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी की हो रही है। रिन्यूएबल एनर्जी कौन सी एनर्जी होती है जिसको आप बार-बार यूज कर सकते हैं, जैसे solar energy, wind energy, these all are renewable energy. अभी अगर हम बात करते हैं तो कॉन्ट्रैक्ट्स दिए जाते हैं इस प्रोजेक्ट्स के लिए, सोलर प्रोग्राम के लिए। तो इसी में बात हुई है कि दोनों ही कंपनी एज्योर के ऊपर भी ये आरोप लगे हैं कि इन्होंने भी रिश्वत दी है ताकि टेंडर जो है वो ले सके। अब world leading renewable energy company, जब प्रधानमंत्री मोदी जी जो हैं, जो कि क्लोज एलाई माने जाते हैं Gautam Adani के, जब ये आए तो ये लीडिंग अपने आप को ऐसा दिखाया कि ये लीडिंग रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी है, ठीक है। ये आरोप लगा, मैं फिर से बता रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद बहुत सारे ग्रीन इनिशिएटिव्स को पुश भी किया गया। एज्योर जो है, बहुत सारी इसके ऊपर ऑलरेडी कंप्लेंट्स आई हैं एज्योर के ऊपर, तो ये उससे जूझ रही है। एज्योर को पिछली बार न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज से डीलिस्ट भी किया, फाइलिंग्स डिलेड हुई, आपको अपनी कंपनी की बैलेंस शीट दिखानी पड़ती है, ठीक है ना, आपको ऑडिट करवाना पड़ता है। यही ऑडिटिंग का ही पूरा पिछली बार हिंडन, हिंडनबर्ग ने बोला था कि ऑडिटिंग गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। बायजूस का भी यही ऑडिटिंग में ही प्रॉब्लम, ऑडिटिंग खैर हुई नहीं बहुत टाइम से, खैर छोड़िए मैं ज्यादा डाइवर्ट नहीं करूँगा, लेकिन आप ये समझिए कि these are very important things. और यही जो पिछली बार जो अमेरिका के लिस्टिंग से एज्योर को हटा भी दिया था, है ना, तो इनके ऊपर ऑलरेडी आरोप लगते रहे हैं। और बोला कि भाई देखिए हम जस्टिस डिपार्टमेंट के साथ, अभी एज्योर ने लास्ट ईयर बोला था कि हम पूरी तरीके से कोऑपरेट कर रहे हैं, अगर मान लीजिए कुछ भी हमारे खिलाफ पाया गया, ठीक है, मतलब ये नामुमकिन है कि हमने ऐसा पहली बात तो कुछ किया ही नहीं है, ठीक है। और इस तरीके की स्कीम जो है या जो भी हमारे ऊपर आरोप लग रहे हैं ये गलत है। अभी फिलहाल कुछ प्रोजेक्ट्स को लेकर ये बात कही जा रही है और हम पूरी जस्टिस डिपार्टमेंट ने जो भी बोला है उसके साथ you know हम उसको पूरा कोऑपरेट जो है वो करने वाले हैं। ये एज्योर का कहना था पिछले साल। तो FCPA foreign corrupt practices act, भाई ये देखिए, अगर मान लीजिए कि कोई भी अमेरिका से, सिद्धांत अग्निहोत्री अमेरिका में रह रहे हैं, एक पर्टिकुलर कंपनी से रिलेटेड है जो, जो bribery में इन्वॉल्व है या करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व है, तो मेरे ऊपर कार्रवाई होगी अमेरिका में रह के। उस इन्वेस्टर के ऊपर कार्रवाई हो जाएगी जो उस कंपनी में पैसे डाल रहा है जो कि करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व है, जैसे पब्लिक लिस्टिंग हो गया, अमेरिकन इन्वेस्टर जॉइंट वेंचर, ये सब इसमें आ सकते हैं, इन सब के ऊपर कार्रवाई जो है वो हो सकती है, ठीक है ना। ताकि अब ये क्या करते हैं कि किसी को कुछ ऑफर करना, वही bribery यही तो होता है ना, ठीक है ना, कि भाई हाँ टेंडर मिल जाएगा या कुछ मिल जाएगा, इतने पैसे ले लीजिए, अब ये करोड़ों में जाता है, ठीक है। अब ब्रुकलिन के जो प्रोसिक्यूटर्स हैं, इनकी हिस्ट्री है कि ये किसी भी केस को बहुत ही एग्रेसिवली परस्यू करते हैं, राइट। और Adani Group, पहली बात तो ये कि भाई अमेरिका में तो ट्रेड करता नहीं है, तो अब वही बात है कि जब Adani Group अमेरिका में ट्रेड नहीं करता है तो अमेरिका किस हिसाब से इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन चला रहा है। बट वही बता रहे हैं ना कि अमेरिकन इन्वेस्टर्स तो इसमें इन्वॉल्व है, तो अगर अमेरिकन इन्वेस्टर्स इन्वॉल्व हैं तो, तो ये होगा, ठीक है, तो ये चीज है। अब एफसीए इन्वेस्टिगेशन काफी साल लग जाते हैं। देखिए कोई भी आरोप लगाना तो बहुत आसान होता है, आरोप तो आप किसी के ऊपर भी लगा सकते हो, उसको सिद्ध करिए, प्रूफ के साथ सिद्ध करिए तो बात होती भी है, है ना। और कई बार बहुत सारी चीजें भी चलाई जाती है, प्रोपेगेंडा भी चलाया जाता है, बहुत सारी चीजें होती हैं, ये हमको नहीं भूलना चाहिए। अपना पक्ष रखने का सबको अधिकार है। साथ ही साथ एफसीपीए की इन्वेस्टिगेशन जो है वो काफी समय तक भी चलती है, ठीक है ना। अब एविडेंस आपको लेने पड़ते हैं, इंटरव्यू, विटनेस, जो कि हो सकता है अमेरिका से बाहर हो। ये जो केसेस हैं ये कई ज्यादा हाई प्रोफाइल होते हैं और आपको बता दूं कि कंपनी को अच्छा खासा फाइन देना पड़ता है। प्रोसिक्यूटर्स, you know, अगर मान लीजिए कि आप इनको साबित नहीं कर पाए तो फिर जांच बैठ जाती है जो इनके ऊपर जांच कर रहे थे, तो के वो भी एक बहुत बड़ा है, ठीक है। तो यही चीज है। और आपको बता दूं कि यहां पे जो मेजर कंपनी है, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी के ऊपर ये चार्ज लगा है, सिद्ध हो गया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं सिद्ध हुआ तो बैंड भी बच जाती है। तो ये Gautam Adani के ऊपर आरोप लगा था, बड़ी ट्रेंडिंग न्यूज है, हर कोई यही कह रहा था कि भाई ये क्या है। लेकिन दोस्तों वही है कि आरोप लगाना तो आसान है, प्रूफ करिए तो फिर बात है। जब पिछले साल में हिंडनबर्ग ने आरोप लगाए थे तो जो प्राइजेस है वो नीचे गिरे, फिर वो ऊपर गए, बैलेंस में आए। और वही बता रहे ना कि ये सब बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, टू बिग टू फेल, अगर ये कंपनी को कुछ हुआ ना तो भारत की इकोनॉमी पे भी बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। तो देखेंगे क्या होता है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।